राजस्थान की करोड़ों की आबादी जिन लोगों को चुनकर विधानसभा में भेजती है, वो विधानसभा में क्या करते हैं, इसका नजारा इस समय पूरा राजस्थान नहीं देश देख रहा है। जी हां, इन माननीयों के बिगड़े बोल इस समय सदन में ऐसे चल रहे हैं कि अच्छा अच्छा शर्मा जाए। नमस्कार, मैं हूं ललित वर्मा और आप देख रहे हैं The Nagari News. पिछले तीन दिन से सदन में एक चेहरा काफी चर्चाओं में है और ये चेहरा है सूरजगढ़ से विधायक shravan kumar. देखिए, दो दिन पहले shravan kumar ने सदन में एक बयान दिया था और इस बयान का बवाल पूरे देश में देखने को मिला। हालांकि विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने बीच बचाव किया और साधु संतों और shravan kumar को बिठाकर बात करके इस मामले को शांत करवाया, लेकिन एक बार फिर से shravan kumar अपने बिगड़े बोल से सुर्खियों में हैं। सदन में जब उनको बोलने का मौका दिया गया तो वह अपने कागज संभालते हुए नजर आए और इन कागजों को संभालते दौरान भरे सदन में वह अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि गाली गलौज तक वो उतर आते हैं। हालांकि इसी बीच उनके साथियों ने उनको टोका और कहा कि आप सदन में इस भाषा का उपयोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन shravan kumar अपने ही साथियों से भिड़ते हुए नजर आए। ये वही जनप्रतिनिधि हैं जिनको उनके विधानसभा की जनता ने चुनकर सदन में भेजा है कि वो उनकी बात उठाएंगे, लेकिन shravan kumar पिछले तीन दिनों से बहुत ज्यादा सुर्खियों में बने हुए हैं, जिसके चलते अब सदन में काफी बवाल मच रहा है। ऐसे में विधानसभा के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको देख के तो लग रहा है कि ये माननीय क्या सच में माननीय कहलाने के लायक हैं? इस तरह के शब्दों का उपयोग, कभी साधु संतों का अपमान तो कभी भरे सदन में गाली गलौच, क्या इनको शोभा देता है? ऐसे में बड़े सवाल खड़े ये होते हैं कि क्या सदन में जो सीट पर बैठे हुए हैं वो ऐसे बिगड़े बोल वाले नेताओं को रोकने के लिए कुछ नहीं करेंगे? इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है तो आने वाले समय में सदन की क्या स्थिति होगी ये आप खुद देख सकते हैं। आप देखते रहिए The Nagari News. मैं हूं ललित वर्मा।